फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये कोड जो एक्टिव है 649 कोड एक्टिव है और ये 3578 एंड 3575, तो ये तीनों कोड एक्टिव है। तो मेन कोड जो है 3575 एंड 3578, तो ये दोनों कोड के कारण यूरिया नहीं खा रहा है। तो फ्रेंड्स ये हम जो 3575 एंड 3578 ये दोनों का जो डिस्क्रिप्शन पढ़ लेंगे। तो फ्रेंड्स ये 3578 में बता रहा है after treatment diesel exhaust fluid return valve voltage below normal और शॉर्टेड टू लो सोर्स। तो फ्रेंड्स ये जो 3578 का जो कोड बता रहा है, जो रिटर्न वाल्व का जो वोल्टेज ये शॉर्ट हो रहा है और वोल्टेज सप्लाई नहीं जा रहा है, तो ये बता रहा है। तो फ्रेंड्स ये जो वायर रहता है जो राउंड वाला कपलर में, उसमें बी पॉइंट में जाता है। तो फ्रेंड्स उसमें सप्लाई चेक कर लेंगे पूरा का पूरा जो कपलर है, और इसका जो वायरिंग भी हम जो कपलर कितना कपलर में कौन सा पिन में कौन सा वायर रहता है सब कुछ दिखा देंगे। ओके, उसके बाद आप देख सकते हो जो 3575 है, इसमें after treatment diesel exhaust fluid pressure का जो है data valid but below normal operating range, बाकी सब नीचे जो है सब सारे के सारे इनएक्टिव है। Hello friends, welcome back another video. This is Anwar Sheikh and you are watching Cummins Service and YouTube channel. Friends आपने देखा ये जो कोड है 3575 है 3578, ये कोड मेरे सामने फर्स्ट टाइम आया है। तो फ्रेंड्स इसका प्रॉब्लम क्या है हम देखेंगे। तो इसका जो ड्राइवर का कहना है ये 10 दिनों से यूरिया नहीं खा रहा है। तो फ्रेंड्स ये और गाड़ी का जो यूरिया नहीं खा रहा है इसलिए खिंचाई भी कम हो रहा है और जो फ्यूल कंजम्पशन है, फ्यूल कंजम्पशन ज़्यादा बढ़ गया। तो फ्रेंड्स हम देखेंगे एक के बाद एक जो इसका गाड़ी का प्रॉब्लम जो क्यों यूरिया नहीं खा रहा है। तो फ्रेंड्स ये दोनों कोड 3575 3578 ये दोनों कोड नया कोड सामने आया है। तो फ्रेंड्स ये पहले एक बात बता देता हूँ, जो इसमें जो सप्लाई वोल्टेज रहता है एयर असिस्ट वाल्व में एक रेड पे व्हाइट और रेड पे ब्लैक, ये दोनों वायर में, तो एक वायर में जो रेड पे व्हाइट है उसमें 24 वोल्ट इग्निशन सप्लाई रहता है और जो रेड पे ब्लैक है वो 12 वोल्ट सप्लाई रहता है, तो सिग्नल रहता है, सॉरी सिग्नल 12 वोल्ट रहता है। तो इसमें देख लेंगे ये जो ठीक है। उसके बाद जो राउंड वाला कपलर है वो उसमें तीनों वायर में 3 वोल्ट रहता है और 2 वायर में 5 वोल्ट रहता है और एक वायर में 24 वोल्ट रहता है और 3 वायर ग्राउंड रहता है। तो फ्रेंड्स ये सप्लाई चेक करना एकदम जरूरी है जो राउंड वाला कपलर है। इसमें किसी भी ग्राउंड चाहे सिग्नल का वायर चाहे 3 वोल्ट का वायर सप्लाई 5 वोल्ट का वायर ऐसा कुछ रहेगा फिर भी ये डिस्टर्बेंस होगा, यूरिया नहीं खाएगा। तो फ्रेंड्स इस गाड़ी में देखते हैं पहले जो इसका diesel exhaust fluid doser pump override test है वो करके देखते हैं इसका कंडीशन क्या है, इसका प्रेशर बढ़ रहा है या और कुछ हो रहा है। तो हम पहले फास्ट ऑफ डोजिंग करके देख लेते हैं।
फ्रेंड्स आप देख सकते हो प्रेशर ये 1225 ऐसा इतना प्रेशर नहीं होना चाहिए भाई। तो देखते हैं क्या होता है। फ्रेंड्स ये आप देख सकते हो BS4 का ये डोजर यूनिट का जो सप्लाई वोल्टेज का वायरिंग है, हम दिखा देते हैं कपलर में। तो फ्रेंड्स ये जो राउंड वाला कपलर है आप देख सकते हो, ये राउंड वाला कपलर में ये B C D ऐसा करके लिखा है। तो B and D point में 3 वोल्ट है, आप देख सकते हो B and D point 3 volt और M जो M point है, M point में 3 वोल्ट है, ये आप देख सकते हो। उसके बाद जो आप देख सकते हो L point में 5 वोल्ट है और P point 5 volt है, आप देख सकते हो। उसके बाद E पर जो है 24 वोल्ट सप्लाई है और उसके बाद आप देख सकते हो ये TUV जो है इसमें ग्राउंड का सप्लाई सॉरी ग्राउंड वायर रहता है। तो ये सब चेक करने के बाद जो आप देख सकते हो 24 वोल्ट और 12 वोल्ट जो है एयर असिस्ट वाल्व का है, पहले बता दिया। और इसमें बाएं दाएं तरफ आप देख सकते हो इसका जो पिन नंबर और इसका जो कलर, वायर का कलर है, ये हम दिखा दिया। तो फ्रेंड्स इस गाड़ी में जो प्रॉब्लम है, ये जो बी पॉइंट में और जो एम पॉइंट में ये 3 वोल्ट सप्लाई नहीं आ रहा है। तो friends B point M point में 3 वोल्ट सप्लाई नहीं आ रहा है, इसी के कारण इस गाड़ी में जो यूरिया कंजम्पशन नहीं हो रहा है, यूरिया नहीं खा रहा है। तो फ्रेंड्स इसमें देखते हैं कहाँ फॉल्ट है। फ्रेंड्स आपने देखा जो इसमें जो प्रॉब्लम था, इसमें जो प्रेशर ज़्यादा बढ़ रहा है, मतलब 1200 ऐसा कुछ दिखा रहा है, तो ऐसा होना नहीं चाहिए। और इसमें हम 2-3 मिनट वेट किया, लेकिन फिर भी वैसे ही प्रेशर दिखा रहा था और इसमें जो डोजिंग जो है, डोजिंग नहीं शुरू हो रहा था। तो फ्रेंड्स इसमें जो प्रॉब्लम था, ये 3 वोल्ट का वायर जो बी पॉइंट में था, वो उसमें जो रिटर्न वाल्व का जो वायर है वो नहीं जा रहा था 3 वोल्ट। और इसमें जो प्रॉब्लम मिला हमको, जो ECM का पास जो इंजन माउंटिंग रहता है, इंजन माउंटिंग के पास ये दोनों वायर जो येलो पे ऑरेंज जो है और ग्रीन पे ब्लैक, ये दोनों वायर बॉडी से टच हुआ था। फ्रेंड्स उसका वीडियो नहीं बनाया, लेकिन हम बता देते हैं जो इसमें जो रेड पे सॉरी येलो पे ऑरेंज कलर का जो बी पॉइंट में है और ग्रीन पे ब्लैक जो ये कलर वायर है, ये 3 वोल्ट का वायर है, तो इसमें बॉडी टच हो रहा था, तो इसीलिए इसका जो डोजिंग स्टॉप हो गया था। और इसमें जो 3 वोल्ट का वायर कटा हुआ है, इसीलिए और इसके बाद आप जो कभी कभी ऐसा होता है जो 5 वोल्ट का जो सप्लाई है वो कभी कभी कट जाता है या घसीट जाता है। वहाँ पर ही बहुत सारा गाड़ी में देखा भाई ECM के पास इंजन माउंटिंग के पास ये जब इंजन माउंटिंग टूटता है या कुछ होता है लूज वगैरह होता है, वायरिंग दब जाता है भाई। इसी के कारण कभी कभी ये 5 वोल्ट सप्लाई का वायर भी निकल जाता है, तब ये सेंसर सप्लाई सर्किट करके फॉल कोड 1696 फॉल कोड दे देता है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ऐसा चेक करिए जो ECM के जब डोजिंग यूनिट में जो राउंड वाला कपलर में सप्लाई नहीं आएगा 2-3 वोल्ट, तो फास्ट ऑफ चेक करिए यहाँ पर जो इंजन माउंटिंग के पास जो वायरिंग दबा हुआ है या नहीं। उसके बाद आगे से चेक करो, पहले वहाँ पर चेक जरूर करना भाई। ओके, तो ये था आज का वीडियो फ्रेंड्स। वीडियो को अच्छा लगे तो एक जरूर लाइक करना और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि ऐसा नया नया जानकारी हम लाते रहेंगे friends. So thanks for watching.